हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सब? आज हम नौवीं क्लास मैथ्स, उसमें चैप्टर नंबर दो, जिसका नाम है बहुपद, उसके बारे में पढ़ाई करने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि भाई बहुपद मतलब क्या। तो आप ये याद रखो कि भाई जिसमें सिर्फ एक पद हो, फॉर एग्जांपल फोर एक्स, वो एक ही पद है तो उसको एक पद ही बोला जाता है। जिसमें दो पद है, for example three y minus two, उसे द्विपदी कहा जाता है। और जिसमें तीन पद हो, फॉर एग्जांपल एक्स वर्ग plus two x minus one, तो उसको त्रिपद बोला जाता है। ठीक है, दूसरी बात, मैं अभी जो बोल रहा हूँ फोर एक्स थ्री वाई वो सब देखो, फोर एक्स है तो उसमें जो एक्स है वो है हमारा चल, ठीक है, और जो एक्स के आगे जो चार है, जो फोर है, वो है उसका गुणांक, उसका सहगुणांक। ठीक है, ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। अब बात आती है कि भाई बहुपद किसे कहते हैं, कि जिसमें तीन से ज्यादा पद हो उसे हम कहेंगे बहुपद। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अब ये हमें पढ़ना है कि भाई किसे बहुपद हम नहीं कह सकते। तो याद रखना, अगर चल बट्टे में है या तो फिर रूट में है, बट्टे में या तो रूट में, इन दोनों में से कोई भी हो तो उसे हम बहुपद कहेंगे नहीं। ठीक है, ओके, चलो तो हम प्रश्नावली 2.1 से ही स्टार्ट करते हैं। और उसमें कहा गया है कि भाई निम्नलिखित में से कौन-कौन से व्यंजक एक चरीय बहुपद है और कौन-कौन से बहुपद नहीं है, तर्क सहित उत्तर दे। चलो पहला है फोर एक्स की दो घात माइनस तीन एक्स प्लस सात, तो ये बहुपद है। क्यों? क्योंकि देखो इसमें चर एक्स है, ना तो रूट में है ना तो बट्टे में है, इसलिए पहला जो है वो बहुपद कहलाएगा। दूसरा तो वो भी देखो उसमें भी चर वाई है और बहुपद भी है। तीसरा देखो three root t root two और टी, यहाँ पे चर t में एक बहुपद नहीं है क्योंकि t की घात एक बट्टे में दो है। रूट निकालोगे तो एक बट्टे में दो ही आएगा ना, ठीक है। चौथा देखो आप, चौथा भी बहुपद नहीं क्योंकि y की घात देखो माइनस वन है और माइनस वन घात यानी कि वो बट्टे में होगा तभी जाके ये माइनस में आया होगा। ओके, तो ये हो गया पहला क्वेश्चन। देखो पूरा ये चैप्टर इजी है, सिर्फ आपको प्रैक्टिस कंटिन्यू रखना है, ठीक है। चलो आगे, आपको पूछा गया है कि भाई निम्न प्रत्येक में x वर्ग का गुणांक लिखिए। हमें गुणांक लिखना है लेकिन किसका, x वर्ग का। तो देखो दो प्लस एक्स वर्ग प्लस एक्स, तो इसमें x वर्ग है, उसके आगे गुणांक कितना है, एक है, तो कुछ नहीं होता है तो एक तो होता ही है, ठीक है, इसलिए x वर्ग का गुणांक होगा एक। चलो दूसरे में कितना है, x वर्ग का गुणांक माइनस वन। सी में देखो x वर्ग का गुणांक है पाई बट्टे में दो, x वर्ग के आगे जो भी होगा प्लस माइनस बट्टे में पॉइंट वाले में जो भी होगा वो सब आपको लिखना पड़ेगा, इसलिए उसका गुणांक होगा पाई बट्टे में दो। ओके, चौथा देखो आप, देखो इसमें कोई x वर्ग आपको दिख नहीं रहा है, दिख रहा है कहीं पे भी नहीं दिख रहा है, इसीलिए x वर्ग का गुणांक यहाँ पे होगा शून्य यानी कि जीरो। ओके, तो ये चीज आपको याद रखनी है। तो यहाँ पे हमारा दूसरा क्वेश्चन खत्म होता है। चलो अब तीसरे पे आगे बढ़ते। आपको पूछा गया है कि भाई घात 35 के एक द्विपद और घात 100 के एक पदी का एक एक उदाहरण दीजिए। 35 घात वाले का द्विपद और 100 घात वाले का एक। तो 35 घात का द्विपद है तो x की 35 घात प्लस एक, कोई भी y की 35 घात माइनस वन, z की 35 घात माइनस सात, ऐसा कोई भी एग्जाम्पल दे सकते हो, लेकिन दो पद आने चाहिए और घात 35 होनी चाहिए। ठीक वैसे ही 100 घात वाले एक पदी, तो देखो फाइव वाई की 100 घात, आप सिर्फ x की 100 घात भी लिख सकते हैं। ओके, चलो आगे चौथा क्वेश्चन है कि भाई निम्नलिखित में से प्रत्येक बहुपद की घात लिखिए। अब देखो घात लिखनी है जब भी आपको, तब उसमें जो भी चर है उस चर में सबसे बड़ी घात किसकी है और क्या है वो आपको लिखनी है।
बड़ी घात जिसकी दिखाई दे वो उसकी घात कहलाएगी। पहला क्वेश्चन ये देख लो, पाँच एक्स की तीन घात प्लस चार एक्स की दो घात प्लस सात एक्स। तो ये पूरा जो बहुपद है उसमें सबसे बड़ी घात कितनी है? तीन। तो इसकी घात कितनी कहलाएगी? तीन। ओके, दूसरा देखो आप बहुपद, तो उसमें है चार वाई की तीन घात, और सॉरी दो घात, तो इसमें कितनी घात बड़ी है? दो। तीसरा देखो फाइव टी माइनस रूट सात, तो टी की सिर्फ एक ही घात है, ऊपर कुछ नहीं होता है तो एक तो होता ही है, इसलिए उसकी घात कितनी होगी? एक। ओके, अब चौथा देखो, उसमें सिर्फ तीन है, उसमें कोई चर दिख रहा है आपको? नहीं दिख रहा है, सिर्फ अचर दिया है। देखो जिसके पास चर नहीं होता उसे हम कहते हैं अचर, और यहाँ पे तीन है वो अचर है, और ये पूरे बहुपद जो भी है उसमें चर दिया ही नहीं है, इसलिए इसकी घात कितनी होगी? जीरो। ठीक है, चलो अब क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर बढ़ते हैं। आपको कहा गया है कि भाई निम्नलिखित का रैखिक, द्विघाती और त्रिघाती बहुपदों में वर्गीकरण कीजिए। रैखिक मतलब जिसकी घात एक हो, ज़्यादा से ज़्यादा घात हो उसको रैखिक बहुपद कहा जाता है। जिस बहुपद में सबसे बड़ी घात दो हो उसे द्विघाती कहा जाता है, और जिस बहुपद में सबसे बड़ी घात तीन हो उसे त्रिघाती कहा जाता है। यह बात आपको ध्यान में रखनी है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। तो पहला देखो कि भाई x की दो घात प्लस एक, सबसे बड़ी दो घात है इसलिए वो एक द्विघाती बहुपद है। दूसरे में सबसे बड़ी घात कितनी है? तीन, तो वो त्रिघात बहुपद। तीसरे में भी देखो सबसे बड़ी घात दो है इसलिए वो द्विघात बहुपद। चौथा है देखो x की एक घात है, सबसे बड़ा घातांक एक है इसलिए वो एक कैसी रैखिक बहुपद। पांचवा है वो भी रैखिक बहुपद। छठा दो घात है इसलिए द्विघाती बहुपद। और जो लास्ट में है सात एक्स की तीन घात, उसमें सबसे बड़ी घात तीन है इसलिए उसे कहेंगे हम त्रिघाती बहुपद। ओके, तो प्रश्नावली 2.1 में बस ऐसा ही है कि भाई गुणांक लिखना है, कौन सी बहुपद है, या तो बहुपद की घात, या तो रैखिक, द्विघाती, त्रिघाती कौन सी है, सिर्फ उतना ही करना है, उससे ज़्यादा आपको कुछ करना नहीं है।
ठीक है, तो यहाँ पे हमारी प्रश्नावली 2.1 खत्म होती है। आपको ये पूरी प्रश्नावली अच्छे से फेयर बुक में लिख देनी है। और दोस्तों ये चैप्टर पूरा दसवीं में आ रहा है। अगर आपको ट्रस्ट ना हो तो आप दसवीं की कोई कोई भी दसवीं पढ़ रहा हो आपका फ्रेंड, तो आप मैथ्स की बुक लो, उसमें भी आप चैप्टर नंबर दो देखोगे तो उसमें भी चैप्टर का नाम बहुपद ही लिखा है। इसलिए ये पूरा चैप्टर दसवीं में आने वाला है। इसलिए मैं आपको सिर्फ यही एडवाइस दूंगा कि आप ये पूरे चैप्टर में अच्छे से ध्यान दें, एग्जाम्पल सभी प्रैक्टिस करें, समझ में ना आए तो पूछे, लेकिन इसे कॉम्प्रोमाइज़ मत कीजिए, क्योंकि अगर इस चैप्टर में आपको समझ में आ गया तो दसवीं में दूसरा चैप्टर जो आ रहा है यही बहुपद, उसमें समझने में बहुत ही आसानी होगी। ओके, चलो अब थोड़ा हम आगे बढ़ते हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे प्रश्नावली 2.2 की ओर। ठीक है, प्रश्नावली 2.2 में क्या है कि भाई आपको कुछ नहीं करना है कि भाई कोई बहुपद दी गई है, चाहे वो x वाला हो चर या तो y वाला, उसमें आपको जो वैल्यू दी गई भाई x is equal to minus one डालो, x is equal to या तो ज़ीरो डालो, x is equal to या तो दो डालो, जो भी आपको वैल्यू दी गई है वो आपको डालनी है और उसकी वैल्यू ढूंढनी है, मान ज्ञात करना है। अब देखो पहला ही क्वेश्चन आप देख लो कि भाई पाँच एक्स माइनस चार एक्स की चार एक्स का वर्ग प्लस तीन, उसका मान ज्ञात करना है और आपको x is equal to zero, x is equal to minus one और x is equal to दो, x की तीन वैल्यू दी गई है, तो आपको वन बाय वन करके तीनों वैल्यू डालनी है। सबसे पहले आप ज़ीरो डालोगे तो देखो ज़ीरो का किसी के भी साथ गुणा करोगे तो उसका आंसर तो ज़ीरो ही आएगा, इसलिए पहले जब ज़ीरो डाला तब उसका आंसर कितना आया, तीन, क्योंकि जहाँ पे x दिखता है वहाँ पे ही हम वैल्यू डालेंगे। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन आप देख सकते हो कि भाई x is equal to minus one डालना है, माइनस वन डालने पर अब देखो एक क्वेश्चन और आता है कि भाई माइनस वन का वर्ग आए तो प्लस में लिखे या माइनस, तो याद रखना अगर माइनस कोई भी माइनस वन हो, माइनस दो हो, माइनस तीन हो, उसके घात ऐसी हो दो चार छः आठ ऐसी घात आए तो उसका आंसर प्लस में आएगा। और अगर एक तीन पाँच ऐसे आए तो उसका आंसर आएगा माइनस में। ठीक है, तो माइनस वन डालोगे फिर सॉल्यूशन करोगे तो आपका आंसर आएगा माइनस छः। ओके, फिर आपको कहा गया कि भाई x दो डालना है तो x की जगह पे आप दो डालोगे तो उसका कितना आंसर आएगा माइनस थ्री। ओके, चलो तो ये हमारा पहला क्वेश्चन खत्म हो गया। दूसरा क्वेश्चन भी वही है, देखो आप कि भाई निम्नलिखित प्रत्येक बहुपद के लिए p of zero, इसका मतलब कि भाई जो भी चर दिया है वहां पे पहले जीरो डालो, p of one फिर बाद में एक डालो, और p of to यानी कि बाद में कितना डालना है दो। तीन कितनी बहुपद दी गई है आपको चार। पहली बहुपद है y square minus y plus one, उसमें सबसे पहले आपको जीरो डालना, फिर एक डालना है और फिर कितना डालना है। जीरो डालने पर कितना मिल रहा है एक, एक डालने पर भी एक, दो डालने पर भी कितना मिल रहा है तीन। तो वन बाय वन ऐसे करके सभी बहुपद में ये तो आप कर ही सकते हो। और दोस्तों आप इतना याद रखना, मैथ्स में आप जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना ही आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर आप ये सोच रहे हो कि मैं यहाँ पे जो भी वीडियो भेज रहा हूँ और या तो आप वीडियो देख रहे हो, सिर्फ वीडियो देखने से कुछ आ नहीं जाएगा। जब भी आप वीडियो देखो साथ में बुक और पेन रख के बैठो और आप खुद भी कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करो, क्योंकि जब तक आप खुद कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं करोगे तब तक आपको कुछ पता चलेगा नहीं कि मुझे मैथ्स में कितना आ रहा है। ठीक है, इसलिए कोई भी एग्जाम्पल लो, उसका आंसर निकालो, और आंसर ना आए तो उसको वापस रख दो मत। तब ये दिमाग में बिठाओ कि जब तक इसका आंसर ना आए तब तक मैं ये एग्जाम्पल एक बार, दो बार, तीन बार मैं करूँगा ही। अगर आपने प्रैक्टिस किया और एक बार में आंसर नहीं आया और आपने रख दिया तो फिर कुछ आपको पल्ले पड़ेगा नहीं। ठीक है, चलो तो अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री उसकी ओर आगे बढ़ेंगे। आपको क्या पूछा गया है इसमें कि भाई जांच करके बताइए कि निम्न में से प्रत्येक बहुपद के सामने दिया गया चर का मान उसका शून्य है या नहीं। इसका मतलब यह कहा जाता है कि देखो पहला है कि भाई P of x is equal to three x plus one और x is equal to minus one by three ऐसा दी गया है। अब इसका मतलब क्या होता है कि भाई x की जो भी वैल्यू या तो y या तो चर जो भी है उसकी वैल्यू आपको दी गई है सब में, वो आप वैल्यू उसमें डालोगे, अगर उसका आंसर ज़ीरो आया तो वो उसका शून्य कहलाएगा, अगर ज़ीरो आंसर नहीं आया तो वो उसका शून्य कहलाएगा नहीं। समझ में आ रहा है मैं जो बोल रहा हूँ? वापिस मैं बोलता हूँ, जो भी आपको वैल्यू दी गई है वो आप वैल्यू डालोगे, अगर उसका मान या तो उसकी वैल्यू उसका आंसर ज़ीरो आया तो ही वो उसका शून्य कहलाएगा, वरना नहीं। पहला एक क्वेश्चन देख लो, x की जगह पे आपको माइनस एक बट्टे में तीन डालने को बोला, आपने डाला तो उसका आंसर कितना आया? ज़ीरो। आंसर ज़ीरो आ गया तो हम कह सकते हैं कि भाई माइनस एक बट्टे में तीन है वो ये जो बहुपद दी गई है थ्री एक्स प्लस वन उसका शून्यक है। ओके, चलो दूसरा एक एग्जांपल लेते हैं। क्या दिया गया है कि भाई फाइव एक्स माइनस पाई, एक्स की जगह पे डालने को बोला है फोर बट्टे में फाइव डाला, फाइव फाइव कट गए तो आंसर आया फोर माइनस फाइव, ज़ीरो आया नहीं, ज़ीरो नहीं आया तो x is equal to four बट्टे में फाइव वो उसका शून्य कहलाएगा नहीं। समझ में आ रहा है? तीसरा भी देख लो, उसमें दो वैल्यू डालने को बोला, सबसे पहले एक डालना है फिर माइनस वन डालना है। एक डालोगे तो एक का वर्ग एक, तो आंसर ज़ीरो आ गया, तो एक डालने पर आंसर ज़ीरो आ रहा है। माइनस एक डालो तो माइनस वन की दो घात तो एक ही होगी, तो दोनों का आंसर देखो ज़ीरो आ रहा है, दोनों का आंसर ज़ीरो आ रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि भाई एक और माइनस एक दोनों ही ये जो बहुपद है एक्स वर्ग माइनस वन वो दोनों के शून्यक है। ओके, चौथा आप देखो x plus one x minus two, दो वैल्यू इसमें भी दी गई है कि भाई पहले माइनस वन डालो फिर दो डालो। माइनस वन डालने पर कितना आंसर आ रहा है देखो ज़ीरो, क्योंकि माइनस वन प्लस वन तो ज़ीरो वहाँ से ही हो गया, और ज़ीरो के साथ जिसका भी गुणा हो उसका आंसर ज़ीरो ही आएगा, इसलिए माइनस एक डालने पर कितना आया ज़ीरो। ठीक वैसे ही दो के लिए अगर दो आप डालोगे तो टू प्लस वन हो जाएगा थ्री, लेकिन दूसरे ब्रैकेट में देखो आप टू माइनस टू तो आंसर कितना आ गया ज़ीरो, फिर आप गुणा करोगे तो आंसर तो ज़ीरो ही आएगा। इसलिए यहाँ पे माइनस वन और दो ये दोनों ही जो बहुपद दी गई है एक्स प्लस वन और एक्स माइनस टू, दोनों के ही वो शून्यक है। ओके, चलो आगे। अब दिया गया है आपको सिर्फ एक्स वर्ग और दिया है ज़ीरो, ज़ीरो का वर्ग तो ज़ीरो ही कहलाएगा, तो उसका तो डायरेक्ट ही आंसर मिल गया आपको, कितना आ रहा है ज़ीरो। ओके, फिर F P x is equal to L x plus M, x की जगह पे आपको डालना है माइनस एम बट्टे में एल, तो माइनस एम बट्टे में एल डालोगे आप, एल एल कट जाएगा, माइनस एम प्लस एम, तो आंसर कितना आ गया ज़ीरो। तो आंसर ज़ीरो आ रहा है, तो इसका मतलब कि भाई x is equal to minus m बट्टे में एल वो उसका शून्यक है। आगे तो भाई P of x is equal to three x वर्ग माइनस वन, और आपको x की वैल्यू दो दी गई है, देखो माइनस एक बट्टे में रूट थ्री और दो बट्टे में रूट थ्री, ये रूट वाली कीमत आपको दी गई है, डरने की कोई ज़रूरत नहीं, जैसा हम कर रहे हैं वैसे ही करते जाओ। तो देखो आप कि भाई x की वैल्यू माइनस एक बट्टे में रूट थ्री, देखो वर्ग किया, माइनस एक का वर्ग तो एक ही, रूट तीन का वर्ग हो जाएगा तीन, फिर तीन तीन कट जाए तो एक माइनस एक, तो आंसर आ गया ज़ीरो। ठीक वैसे ही दूसरे में दो बट्टे में रूट थ्री, दो का वर्ग चार, तीन तीन कट जाएगा, फोर माइनस वन, तो कितना आंसर आ गया तीन। यहाँ पे माइनस वन बट्टे में रूट थ्री डालने पर आंसर ज़ीरो आ रहा है, लेकिन अगर आप दो बट्टे में रूट थ्री डाल रहे हो तो आंसर ज़ीरो आ नहीं रहा। तो इसका मतलब ये हुआ कि माइनस एक बट्टे में रूट थ्री है वो उसका शून्यक है, लेकिन दो बट्टे में रूट थ्री है उसका आंसर ज़ीरो नहीं आ रहा है, इसलिए वो उसका शून्यक कहलाएगा नहीं। ओके, चलो अब लास्ट पी ऑफ एक्स आपको दिया गया है टू एक्स प्लस वन और x की वैल्यू डालनी है एक बट्टे में दो, तो x is equal to एक बट्टे में दो डालने पर दो दो कट जाएगा तो वन प्लस वन होगा दो, आंसर ज़ीरो नहीं आ रहा है इसलिए एक बट्टे में दो वो, वो उसका शून्य कहलाएगा नहीं। ओके ठीक है, चलो अब आगे चौथा क्वेश्चन है लास्ट वाला। आपको पूछा गया है कि भाई निम्नलिखित प्रत्येक बहुपद का शून्य ज्ञात करना है। शून्य ज्ञात करना है। अभी तक तो x की वैल्यू दी गई थी और जांच करनी थी भाई ये शून्य है कि नहीं, लेकिन अभी तो हमें शून्य ही ज्ञात करना है, तो उसमें कोई हार्ड नहीं है, पूरा इजी है। देखते हैं क्या है। पहला ही देखो p of x is equal to x plus five, तो आपको पी ऑफ एक्स है ना वो ज़ीरो डाल देना है, तो ज़ीरो डालो तो x plus five is equal to zero, पाँच को उस साइड ले लोगे तो x is equal to कितना आया माइनस पाँच। और अगर आप जांच करनी है तो x की जगह पे आप माइनस पाँच रख के देख लो, आपका आंसर ज़ीरो ही आएगा। समझ में आ रहा है? चलो दूसरा लेते हैं। दूसरा दिया गया है कि भाई, अ, x minus five, p of x zero ही डालना है सब में, ज़ीरो डाल दिया तो x minus five is equal to zero, पाँच उस साइड जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो आंसर कितना आया x is equal to five. तीसरा two x plus five, p of x zero डाल दिया, पाँच उस साइड गया तो माइनस पाँच, फिर दो बट्टे में आएगा तो आंसर आएगा x is equal to minus five बट्टे में दो। ओके, फिर डी देखो कि भाई three x minus two, p of x zero डाल दिया, दो उस साइड जाएगा तो प्लस, तो x is equal to दो बट्टे में तीन, तो उसका शून्यक होगा दो बट्टे में तीन। फिर थ्री एक्स, तो three x is equal to zero, फिर ज़ीरो के बट्टे में अगर तीन जा रहा है तो आंसर तो ज़ीरो ही आएगा, तो उसका शून्यक ज़ीरो होगा। फिर ए एक्स, तो उसमें भी x is equal to zero, फिर, अ, C D, C x plus D, तो पी ऑफ एक्स उसमें भी ज़ीरो डाल रहे हो तो डी उस साइड जाएगा तो माइनस डी और सी आ जाएगा बट्टे में, तो उसका शून्यक होगा माइनस डी बट्टे में सी। ओके, देखो ये पूरी जो प्रश्नावली है और अभी तक हमने जितना भी पढ़ा वो सब इजी ही है, ठीक है। और ये जो प्रश्नावली एक जो पहली 2.1 है वो और प्रश्नावली 2.2 ये दोनों ही प्रश्नावली आपको अच्छे से फेयर बुक में आपको लिखनी है, प्रैक्टिस भी करनी है। और मैंने बताया अभी कि भाई ये पूरा चैप्टर टेंथ में आने ही वाला है, इसलिए आप उस हिसाब से ही अभी से प्रैक्टिस करते जाओ ताकि दसवीं में आपको कोई भी प्रॉब्लम आए नहीं। दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ ये है कि भाई पिछले वीडियो में हमने पंद्रहवा चैप्टर जो पढ़ाया प्रायिकता, वो भी आपको दसवीं की मैथ्स में की बुक में, जैसे ये नाइन्थ की मैथ्स की बुक में पंद्रहवा चैप्टर प्रायिकता है, ठीक वैसे ही दसवीं की बुक में भी पंद्रहवा चैप्टर प्रायिकता है। इसलिए पिछला वीडियो भी जिसने भी देखा है तो आप उससे वापस एक बार देख लो, अच्छे से समझ लो अभी से ही। अगर आप अभी से ही समझ लो तो दसवीं में मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी मार्क को आपको बोलता हूँ कि भाई तब ये पूरा चैप्टर आपको ऑलरेडी आता होगा, लेकिन वो तब भी आएगा जब आप अभी ये जो पंद्रहवा चैप्टर है वो अच्छे से समझो, प्रैक्टिस करो तब भी, वरना कुछ पल्ले पड़ेगा नहीं। ठीक है, इसलिए पंद्रहवा चैप्टर और ये दूसरा चैप्टर जो चल रहा है ये दोनों ही मोस्ट टाइम पे है। और नाइन्थ में कई चैप्टर ऐसे हैं जो डायरेक्ट पूरे के पूरे चैप्टर ही दसवीं में आ रहे हैं। इसलिए आप ऐसा मत सोचो कि अभी कोरोना की वजह से कुछ पढ़ाई नहीं रही हो रही है तो दसवीं में कर लेंगे, तो ये आप गलतफहमी में मत रहना। और ये नाइन्थ में जितने भी मैथ्स या तो साइंस में चैप्टर पढ़ रहे हो वो अच्छे से पढ़ो, समझो, ना समझ में आए तो पूछो, लेकिन कॉम्प्रोमाइज़ करना नहीं है आपको। अगर आप कॉम्प्रोमाइज़ करोगे तो प्रॉब्लम आपको ही होगी। ओके, तो आज हम यहाँ तक रखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टाइम हम आगे की प्रश्नावली स्टार्ट करेंगे, तब तक आपको ये दोनों प्रश्नावली अच्छे से समझ लेनी है। अगर कोई क्वेश्चन हो, समझ में ना आया हो तो आप एनी टाइम कभी भी पूछ सकते हो। लेकिन अगर आप वीडियो देखने से ही अगर समझने की कोशिश कर रहे हो तो आपको वो कभी समझ में नहीं आया, वो पहले से ही मैं बोल रहा हूँ। जब तक आपको प्रैक्टिस कर, करते रहनी है। जब तक आप प्रैक्टिस करोगे नहीं तब तक आपको कुछ समझ में आएगा नहीं, इसलिए प्रैक्टिस करो। आंसर ना आए दूसरी बार करो, उसे छोड़ो मत। दूसरी बार भी ना आए तीसरी बार करो, फिर भी ना समझ में आए तब जाके पूछो, ठीक है। और ये सभी एग्जाम्पल इजी है, उसमें कोई हार्ड नहीं है, ठीक है। क्योंकि ये जो भी ये अभी हमने पढ़ा प्रश्नावली वन, टू पॉइंट वन और टू पॉइंट टू, ये ऑलरेडी सातवीं और आठवीं क्लास में आ ही गए हैं, ठीक है। इसमें कोई हार्ड नहीं है। Okay, thank you.